आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी से डिज़र्ट की रेसिपी। गाजर का डिज़र्ट बनाएंगे और टेस्टी बहुत होगा, बढ़िया सा डिज़र्ट बनकर तैयार होगा। मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। रेसिपी शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस डिज़र्ट को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमने दो स्लाइस ब्रेड के लिए इसके कॉर्नर हटा लिए। इस तरीके से हमने इसको रफली तोड़ लिया है क्योंकि हमें इसका ब्रेड क्रम बनाना है। और चलिए अब हम मिक्सी का जग ले ले लेते हैं। उसके अंदर ये जो हमने ब्रेड तोड़ के रखी थी वो पूरी है ब्रेड हम इसके अंदर डाल देंगे। दो पीस लिए हैं, जग का ढक्कन लगा लेंगे और इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। हमने ब्रेड को पीस कर तैयार कर लिया है। आपको दिखा देते हैं किस तरीके का ये पाउडर बनकर तैयार हुआ है। और देखिए पाउडर बहुत ही अच्छा बन गया है। चलिए अब हम गैस की ओर चलते हैं। गैस पर हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। उसके अंदर डालेंगे एक चम्मच देसी घी और देसी घी को पहले गर्म होने देते हैं। घी को अच्छे से, घी जो है हमारा मेल्ट हो चुका है। हमने यहाँ पर गाजर ली है, 800 ग्राम गाजर ली है और जिसको हमने अच्छे से धोने के बाद ग्रेट करके ले लिया है। और ग्रेटेड गाजर हम इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे क्योंकि हमें इसको अच्छे से भुनना है। गाजर को हमने इसके अंदर डाल दिया है। घी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे, मिलाते हुए हमें लगातार चलाते हुए और भुनना है अच्छे से। घी के साथ एक डेढ़ मिनट तक हम गाजर को भून लेंगे। डेढ़ मिनट तक हमने गाजर को मिक्स करते हुए भून लिया है। अब हम इसकी लिड लगा देंगे, ढक्कन लगाकर बिल्कुल मीडियम आंच पर हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तीन चार मिनट तक हम इसको ढककर पका लेंगे। चलिए गाजर को फिर से चेक कर लेते हैं। गाजर को ढके हुए लगभग चार मिनट के करीब हो चुके हैं। गाजर देखिए बहुत ही अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसको मिक्स करेंगे, मिलाएंगे अच्छे से और इस तरीके से स्पैचुला से दबा, बढ़िया से दबाते हुए देखिए गाजर बहुत अच्छे से मैश हो रही है। हल्का सा दबाते हुए इसको तोड़ लेंगे और बढ़िया सा मिक्स करेंगे। हमने इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। गाजर बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट होकर तैयार हो चुकी है। अब डालेंगे हम इसके अंदर दूध, क्योंकि हमें गाजर को दूध के साथ भी पकाना है। मैं गाजर के अंदर ढाई कप दूध डाल दूंगी और दूध डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे, मिलाएंगे। गाजर के साथ दूध को अच्छे से मिला दिया है। अब हम फिर से ढककर इसको पकाएंगे जब तक कि ये बढ़िया से दूध अब्जॉर्ब ना कर ले और अच्छे से दूध ना सूख जाए। धीमी आंच करनी है, बिल्कुल मीडियम आंच पर ही हम इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। हमने जो गाजर है उसको पकने के लिए दूसरी गैस पे रख दिया है क्योंकि हमें अभी एक रबड़ी तैयार करनी है। जब तक कि हमारी गाजर पक रही है उतने देर में हम एक रबड़ी बनाकर तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हमने पैन लिया है, उसको हमने गैस के ऊपर रख दिया है और इसके अंदर भी हम डेढ़ कप दूध डालेंगे। दूध हमने एक पैन के अंदर डाल दिया है।
दूध को गर्म होने देते हैं। देखिए दूध हमारा गर्म हो चुका है, इसको एक बॉयल आ चुका है। अब मैं इस गर्म दूध के अंदर डाल दूँगी आधा कप मिल्क पाउडर लिया है, जो दूध का पाउडर होता है वही लिया है, वो डालेंगे इस दूध के अंदर। थोड़ा थोड़ा करके डालते रहेंगे और मिक्स करते रहेंगे, मिलाएंगे अच्छे से, थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे और साथ में मिक्स करते रहेंगे। गैस का फ्लेम धीमा ही रखना है। और हमने दूध का पाउडर डालकर अच्छे से मिला दिया है दूध के साथ। और ये हमारी रबड़ी है। रबड़ी को और भी जल्दी गाढ़ा और टेस्टी बनाने के लिए हमने इसके अंदर दूध का पाउडर डाला है। और इसको और जल्दी बनाने के लिए हमने जो ब्रेड क्रम्ब बनाया था वो डालेंगे। इससे जो रबड़ी है बहुत ही जल्दी पक जाएगी और बहुत ही अच्छे से गाढ़ी भी हो जाएगी। और जो हमने ब्रेड क्रम्ब बनाया था वो इसके अंदर डाल देंगे, मिला देंगे अच्छे से, दूध के साथ मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं जब हमने इसके अंदर ये ब्रेड क्रम्ब डाला तो बहुत ही जल्दी से दूध ये गाढ़ा हो चुका है। और अभी हमें इसको और भी पकाना है, अच्छे से इसको गाढ़ा करना है। इसे हम बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं, लगातार चलाते हुए पकाएंगे, क्योंकि जो दूध पाउडर है वो नीचे भी लग सकता है। और लगातार चलाते रहना है। गैस का फ्लेम मीडियम में रखेंगे। जब तक कि जब हमारी ये रबड़ी पक रही है उतनी देर में हम जो गाजर दूसरी तरफ हमने पकने के लिए छोड़ दी थी उसको भी चेक कर लेते हैं। देखिए अभी तक इसने पूरे तरीके से दूध जो है अब्जॉर्ब नहीं किया है, दूध अभी काफ़ी गाजर के अंदर है। इसको हम मिला देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर से हम ढककर इसको मीडियम आंच पर पकने देंगे। चलिए फिर से रबड़ी की ओर चलते हैं। रबड़ी को पकते हुए चार पाँच मिनट हो चुके हैं और देखिए कितनी गाढ़ी सी भी हो चुकी है। लगभग हमारी जो रबड़ी है बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसके अंदर डालेंगे चीनी। चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं आप। मैं इसके अंदर छः चम्मच चीनी डालूंगी और चीनी के साथ ही हम थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची पाउडर और चीनी को अच्छे से मिक्स करेंगे। इलायची पाउडर की जो खुशबू है बहुत ही बढ़िया आती है इस डिज़र्ट के अंदर, बहुत ही टेस्टी लगता है। और अच्छे से मिला देंगे और चीनी को अच्छे से मिक्स करेंगे। एक डेढ़ मिनट तक हम चीनी डालकर फिर से इसको पकाएंगे। हमने चीनी डालकर अच्छे से रबड़ी को पका लिया है। रबड़ी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। रबड़ी को साइड पे कर देते हैं। चलिए अब हम गाजर जो रखी थी उसको भी चेक कर लेते हैं और लगातार चलाएंगे। अभी इसके अंदर दूध है और अच्छे तरीके से चलाते हुए हमें इसको गाढ़ा कर लेना है। जब तक कि ये बढ़िया से दूध इसका सूख ना जाए तब तक हमें इसको पकाना है। देखिए गाजर जो है बहुत ही अच्छे से पककर तैयार हो चुकी है, बहुत गाढ़ी भी हो चुकी है। दूध अभी इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। अब डालेंगे इसके अंदर मीठा करने के लिए इसको चीनी डालेंगे।
मैंने इसके अंदर आधा बोल चीनी डाल दी है और मान के चलिए आठ चम्मच के करीब यहाँ पर मैंने इसके अंदर चीनी डाली है। अच्छे से मिलाएंगे। देखिए चीनी डालते ही इसने पानी छोड़ना शुरू कर दिया है, चीनी ने अपना पानी छोड़ दिया है और गाजर का कलर भी बदल चुका है, बहुत बढ़िया सा कलर हो चुका है। कुछ देर चीनी डालने के बाद हम फिर से इसको पका लेंगे। अभी मैंने इसका फ्लेम हाई पे ही रखा है और लगातार चला रहे हैं, इसीलिए हमने फ्लेम को हाई पे रखा है और चीनी का पानी सूखने तक हम इसको अच्छे से सुखाएंगे। देखिए बहुत ही बढ़िया से गाजर फिर से पककर तैयार हो चुकी है, बढ़िया पक गई है, बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। चलिए गैस को बंद कर देते हैं। मैं डिज़र्ट जो मिठाई आपको बनाना सिखा रही हूँ, मैं दो तरीके से इसको सर्व करूँगी। आप इसमें से दोनों में से दोनों तरीकों से भी सर्व कर सकते हैं। दोनों तरीकों में बहुत बढ़िया मिठाई बनकर तैयार होती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। और अब मैंने यहाँ पर ब्रेड स्लाइस लिए हैं और इसको मैं काटूंगी। मैं राउंड शेप में एक मिठाई बनाकर आपको दिखाऊंगी। आप चाहे तो इस तरीके से मिठाई को सर्व कर सकते हैं, जहाँ आप डिज़र्ट की तरह आप बॉल के अंदर डालकर भी इसको खा सकते हैं। मैं इस तरीके से पहले ब्रेड स्लाइस लेती हूँ और इसको राउंड शेप में काट लेती हूँ। इस तरीके से राउंड शेप में इसको काटना है। सभी ब्रेड को इसी तरीके से तैयार कर लेना है। छः स्लाइस लिए थे और इसमें से छः राउंड राउंड स्लाइस हमारे पास निकल चुके हैं और इसको हमें करना है सोख। सोख हम करेंगे इसको। चीनी का सिरप बनाया है मैंने, चीनी को पानी के अंदर घोलकर उसका सिरप बना लिया है और ब्रश की हेल्प से हम ब्रेड को अच्छे से सोख करेंगे। इस तरीके से इसके ऊपर सिरप लगा देंगे बहुत ही बढ़िया से अच्छा सा, तभी हमारी ये मिठाई टेस्टी बनेगी। अच्छे से सोख करना है और सिरप को अच्छे से लगा देना है सारी ब्रेड के ऊपर। एक तरफ मैंने सिरप लगा लिया है, दूसरी ओर से हम फिर से पलट लेंगे। दूसरी ओर से भी हमें ब्रेड के ऊपर सिरप लगा लेना है अच्छे से। देखिए दोनों तरफ हमने ये सिरप लगाकर तैयार कर ली है ब्रेड। और इसके ऊपर लगाएंगे जो गाजर का मिश्रण बनाया था वो लगाएंगे अच्छे से भरकर। इससे मिठाई बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। वो आपकी मर्ज़ी है, आप इसको किस तरीके से सर्व करना चाहते हैं। मैंने इस तरीके से सारी ब्रेड के ऊपर जैसे लगा देनी है बहुत बढ़िया से। हमने एक ब्रेड के ऊपर ये गाजर का मिश्रण अच्छे से लगा दिया है। इसी तरीके से दूसरे जो ब्रेड बच गए हैं उसके ऊपर भी हम लगाएंगे, क्योंकि हमें इसके तीन पीसेस बनाने हैं। उसी हिसाब से हम तीन के ऊपर पहले लगा देंगे इस तरीके से गाजर का मिश्रण। तीनों के ऊपर हमने गाजर का मिश्रण लगा दिया है और ऊपर से जो दूसरी ब्रेड थी वो ऊपर रख देंगे इस तरीके से। हमने देखिए इस तरीके से ये एक सैंडविच सा बना लिया है, बहुत अच्छा लग रहा है खाने में, ये बहुत टेस्टी है। चलिए अब हम सर्व करते हैं, इसको रखते हैं प्लेट के अंदर। ऊपर से जो रबड़ी बनाई है ऊपर लगा देंगे इस तरीके से, चम्मच की हेल्प से हम ऊपर तीनों के ऊपर हम ये रबड़ी लगा देंगे। ये मिठाई बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, ये टेस्टी है बहुत ही बढ़िया। आप इसको कभी भी सर्व, किसी के आगे भी सर्व कर सकते हैं। और ऊपर हमने इसके पिस्ता डाल दिए हैं, तीनों के ऊपर अच्छे से डाल दिए हैं। और डालेंगे हम साथ ही डाल देंगे डेसिकेटेड कोकोनट का पाउडर, बहुत ही टेस्ट देगा, बहुत ही बढ़िया सा यमी सा इससे टेस्ट आएगा। अब मैं दिखाती हूँ मैं दूसरे तरीके से डिज़र्ट को कैसे असेंबल करूँगी, कैसे सर्व करूँगी। उसके लिए हमने यहाँ पर जो आइसक्रीम के गिलास होते हैं वो ले लिए है। उसके नीचे मैं डालूँगी सबसे पहले जो गाजर का मिश्रण तैयार किया था वो डाल देंगे अच्छे से। और दूसरी लेयर होगी हमारी रबड़ी की, रबड़ी भी बहुत अच्छे से हम इसके ऊपर डाल देंगे। और उसके ऊपर फिर से हम गाजर का मिश्रण भरकर डालेंगे अच्छे से एक लेयर और गाजर की लगा देंगे। दूसरी गाजर की लेयर लगाने के बाद फिर से हम इसके ऊपर रबड़ी डालेंगे। बहुत ही टेस्टी यम्मी सी रबड़ी हमने इसके ऊपर डाल दी है। हल्का गर्म है, आप चाहे तो इसको गर्मा गर्म भी खा सकते हैं, ठंडा करने के बाद भी खा सकते हैं। फ्रिज के अंदर इसको ठंडा रखिए, ठंडा कीजिए और ठंडी ठंडी खाइए तो भी अच्छी लगेगी। वो आपके ऊपर है कि आप इसको कैसे खाना चाहते हैं, ठंडा खाना चाहते हैं या गर्मा गर्म खाना चाहते हैं तो आप गर्मा गर्म भी इसको सर्व कर सकते हैं। रबड़ी हमने ऊपर डाल दी है टॉप पर और साथ में हम गार्निशिंग कर देंगे पिस्ता। ऊपर से हमने पिस्ता डाल दिए हैं और कोकोनट का पाउडर ऊपर से डालेंगे। बहुत ही बढ़िया सा डिज़र्ट बनकर तैयार है। आप चाहे किस तरीके से भी इसको सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। वो आपकी मर्ज़ी है, आप इसको कैसे सर्व करना चाहते हैं, कैसे खाना चाहते हैं, उसी तरीके से खा सकते हैं। अगर देखने में अच्छा लग रहा है चीज़ तो खाने में तो टेस्टी होगी ही। देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। बहुत ही बढ़िया डिज़र्ट बनकर तैयार हुआ है गाजर का। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं अपनी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।